नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखेंगे कि इस november apki kaunsi wish puri होने वाली है, ये november मंथ आपके लिए कैसा जाने वाला है। जो भी यहाँ पर आएगा मैं आपको बताऊंगी। Pile number one, pile number two, इसमें से एक कार्ड सिलेक्ट करके आपको अपनी रीडिंग पर जाके अपनी रीडिंग को देखना है। हम देखने वाले हैं कि ये आने वाला मंथ आपके लिए कैसा रहेगा, कौन सी wish आपकी पूरी होगी। तो ये जो सेरेमनी का कार्ड है, यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि आने वाले मंथ में या तो आपकी शादी फिक्स हो सकती है, आपके लिए रिश्ते आना शुरू हो सकता है, या तो अगर आप शादीशुदा हो तो आपके लाइफ में कोई ऐसी खुशखबरी आएगी जिसके बाद आप झूम उठोगे, आपको बहुत खुशी होगी। उसके बाद आपके घर में कोई सेलिब्रेशन हो सकता है। अ, अगर कोई बेबी के लिए ट्राई कर रहा तो ये गुड न्यूज़ भी आपको मिल सकती है, ठीक है। नंबर फाइव यहाँ पर बता रहा है कि बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने शादी के बारे में पूछ रहे हो, जो अपने शादी के बारे में जानना चाहते हैं, तो ये उनके लिए गुड न्यूज़ है कि हाँ, आपके लिए रिश्ते आ सकते हैं, शादी फिक्स हो सकती है। अब देखते हैं इस november में क्या कुछ होगा और क्या गुड न्यूज़ आपको मिलेगी। नंबर फाइव बैलेंस करना होगा आपको, ठीक है। नंबर फाइव, अ, फाइनेंस का भी है। ओके, तो सबसे पहला कार्ड है नम-, देखो यहाँ पर भी नंबर फाइव, और मुझे ऐसा लगता है कि आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में अकेले पड़ गए हो, आपको किसी का support नहीं मिल रहा है, किसी का साथ नहीं मिल रहा है, बहुत ज़्यादा अकेलापन आपको आया है गाइस। और मुझे ऐसा लगता है कि इस मंथ में भी आप थोड़े उदास रह सकते हो, ठीक है, इसलिए, इसलिए आपको बैलेंस करने के लिए कहा जा रहा है। फीलिंग अलोन, एक अकेलापन आपको फील हो सकता है, या अकेला रहना आपको पसंद आ सकता है कि आपका मन नहीं करेगा किसी से बात करने के लिए और आप जाकर अपना अपना टाइम स्पेंड करोगे अकेले अकेले, ऐसा हो सकता है। मास्टर है डेविल, देखो गाइस यहाँ पर नंबर पंद्रह है, वापस यहाँ पर फाइव नंबर आया है, आप देख रहे हो ट्रिपल फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है। और जब ट्रिपल फाइव आता है तो लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस स्टार्ट होते हैं। अगर आपको, अ, ट्रिपल फाइव नंबर दिख रहा हो तो इसका मतलब ये है कि अब आपकी ज़िंदगी में एक बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है, पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है। और ये मास्टर का कार्ड क्या बता रहा है कि आपके मन में बहुत ज़्यादा नेगेटिव ख्याल रहते हैं आप में से कुछ लोग, अगर आप एक लड़का हैं तो आपको किसी एडिक्शन ने घिरा है, किसी एडिक्शन में आप फंस गए हो। अगर आप किसी एडिक्शन में हो तो आप इस एडिक्शन से बाहर निकल सकते हो। एडिक्शन किसी भी चीज़ का हो सकता है, चाय हो सकता है, कॉफ़ी हो सकता है, कोई ड्रिंक वगैरह हो सकता है, स्मोकिंग हो सकता है, सोशल मीडिया का हो सकता है। कोई भी अगर आपको एडिक्शन है तो इस महीने आप इस एडिक्शन से दूर हो जाओगे, अपने आप के ऊपर आप कंट्रोल कर पाओगे। और आपको कुछ नेगेटिव ख्याल, कुछ डर रह सकता है, लेकिन आप उसके ऊपर मात कर जाओगे, ठीक है। ये जो डर है आपके मन में, आप फेस कर पाओगे उन चीज़ों को जो कि आपको कई दिनों से सता रही है। कुछ नेगेटिव ख्याल आपके मन में कई दिनों से चल रहा है। चूज़ योर बैटल्स। देखो गाइस, हो सकता है कि आपके जलने वाले बहुत ज़्यादा हैं और दूर वाले नहीं, आपके खुद के रिलेटिव, आपके रिश्तेदार ही जलते हैं आपसे। आपके घर में कोई लोग ऐसे हो सकते हैं जो या तो आपके कज़न हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, ठीक है, जो जलते हैं आपसे। और इस महीने में आपको अब ये बताया जा रहा है, एंजल्स आपको क्या कहते हैं कि अब आप खुद को डिसाइड करना है कि क्या इन लोगों के साथ झगड़े करके परेशान रहना है या अपने लिए खुद कुछ करना है और लाइफ में आगे बढ़ना है, ये आपके ऊपर है। हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपकी नहीं बनती है किसी के साथ, तो इस महीने भी कुछ मनमुटाव हो सकते हैं, कुछ झगड़े वाद विवाद हो सकते हैं। इसीलिए आपको कहा जा रहा है कि आपको इस वाद विवाद से बचना है। कोई अगर आपको ज़बरदस्ती झगड़े करने की कोशिश कर रहा है तो आपको इग्नोर करना है, ना कि उस झगड़े को बढ़ाना है, ठीक है। रिश्तों में दूरियां ऑलरेडी आपकी आ चुके हैं। ऐसे बहुत लोग यहाँ पर है कि रिश्तों में ही तनाव है आपके, और इस महीने में आपको ज़रा अलर्ट रहना है, सावधान रहना है। कोई अगर झगड़ा करने के मूड में आ जाए तो आपको इग्नोर कर देना है, नहीं तो ये झगड़े बढ़ते बढ़ते बढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं और इसकी तकलीफ़ आपको ही होगी, ठीक है। तो आपको खुद ये चूज़ करना है कि आपको करना क्या है। क्या इन लोगों के मुंह लगकर अपना टाइम वेस्ट करना है कि अपने आप के ऊपर फोकस करके लाइफ में सक्सेसफुल बनना है, ये अब आपके ऊपर है, ठीक है। ओके, नंबर सेवन कुछ खास हो सकता है गाइस, न्यू वाइटलिटी। मुझे ऐसा लगता है कि आप कई दिनों से कुछ नया काम शुरू करना चाहते हो लेकिन ये नहीं बन रहा था। आप कोशिश बहुत कर रहे थे लेकिन ये नहीं बन रहा था, आपने बहुत ज़्यादा कोशिश की थी, लेकिन इस मंथ ये शुभ घड़ी आने वाली है। आप जो कुछ भी नया स्टार्ट करना चाहते हो, ठीक है, आपके लाइफ में सप्तरंगी ये जो दुनिया है, उस दुनिया में आप जाने वाले हो, खुशियों के रंग भरने वाले हैं आपकी ज़िंदगी में इस मंथ। न्यू वाइटलिटी क्या बोल रहा है कि जो काम आप आज तक कर रहे थे लेकिन वो नहीं बन रहा था, वो काम इस महीने में बनने वाला है, ठीक है।
एक न्यू बिगिनिंग, वो किसी भी चीज़ को लेकर हो सकता है, वो करियर में हो सकता है, जॉब में हो सकता है, बिजनेस में हो सकता है, रिश्तों में हो सकता है, कोई भी नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में होने वाली है। नंबर एक भी कुछ खास हो सकता है। ट्रस्ट रखना है आपको खुद के ऊपर। मे बी आप में से बहुत ऐसे लोग हैं कि जो ट्रस्ट नहीं रख पाते हैं खुद के ऊपर, तो आपको खुद के ऊपर विश्वास रखना है कि आप जो कुछ भी करना चाहते हो अपनी ज़िंदगी में वो आप कर सकते हो। पूरे विश्वास के साथ आप उस काम को लगे रहना है और वो काम हो जाएगा। अपने आप के ऊपर विश्वास रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और वापस जीरो यहाँ पर जो आया है तो जीरो क्या बताता है? एक न्यू बिगिनिंग। वापस वही एनर्जी कि आप जो भी, आपकी जो भी wish है कई दिनों से कि कुछ नया स्टार्ट करना है, तो वो wish आपके इस महीने में कंप्लीट होने वाली है गाइस, ठीक है। ब्यूटीफुल कार्ड है ट्रस्ट, एक न्यू बिगिनिंग। और ऐसे भी हो सकता है कि जो भी आप करना चाहते हो उसमें आगे बढ़ना आपके लिए कुछ रिस्क जैसा लग सकता है, लेकिन आपको ये रिस्क उठाना पड़ेगा, इसके बिना आप नहीं जाओगे, ठीक है, आगे ही नहीं जा पाओगे। कभी-कभी रिस्क उठाना भी बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन सोच समझ कर। तुरंत आपके लिए क्या मैसेज आया है, रिस्क उठाओ लेकिन सोच समझ कर, जल्दबाजी में नहीं। जो भी आप काम करते हो अपने आप के ऊपर विश्वास रख के और सोच समझ कर आपको डिसीजन लेना है। नाइन नंबर आपके लिए कुछ खास हो सकता है। इस महीने में आपको फाइव नंबर बहुत लकी हो सकता है, one number, seven number, nine number और पंद्रह नंबर भी लकी हो सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा लकी नंबर आपको फाइव है, ठीक है। खुद ही लीड करना है आपको, दूसरों के भरोसे पर आपको नहीं बैठना है। नंबर फोर भी आपके लिए लकी हो सकता है या आपका डेस्टिनी लाइफ पाथ कुछ हो सकता है। तो आपको अपनी ज़िंदगी में खुद लीड कर जाना है, दूसरों के भरोसे नहीं बैठना है। जो करना चाहते हो खुद आगे बढ़ो, कोई और आपके लिए एफर्ट नहीं कर सकता। आपकी ज़िंदगी में आपको क्या हासिल करना है उसके लिए आपको खुद ही आगे बढ़ना होगा, खुद ही एफर्ट डालने होंगे और खुद ही सक्सेस होना होगा। कोई और आपके सक्सेसफुल बनाने के लिए कोई काम नहीं कर सकता। आई होप आपको बात समझ में आई हो। कई दिनों से जो आप प्लान बना रहे थे कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तो ये सब कुछ, ये जो न्यू स्टार्ट करना चाहते हो आप, ये बनते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस, ठीक है। ये योग यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं टैरो से। वाओ, अगर आप कई दिनों से किसी डिसीजन का इंतज़ार कर रहे थे, ठीक है, अगर आपको ऐसा कोई डिसीजन चाहिए था तो यहाँ पर आपको जजमेंट मिल रहा है, ठीक है। वो डिसीजन आपको मिलेगा जिस डिसीजन का आप इंतज़ार कर रहे थे, या आप खुद कोई इतना बड़ा डिसीजन लेने वाले हो इस मंथ में कि वो डिसीजन के बाद आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। जजमेंट का कार्ड क्या बता रहा है कि कई दिनों से आप प्रे कर रहे हो, दुआ मांग रहे हो कि ये आपकी wish कंप्लीट हो जाए, ये ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, ये काम बनने वाला है। जो भी आप दुआओं में मांग रहे हो, जो भी आप भगवान को मांग रहे हो, ये आपकी wish कंप्लीट होने वाली है। जजमेंट का कार्ड क्या बताता है कि डिसीजन, ठीक है, जिस भी चीज़ का आप कई दिनों से अगर कुछ प्लानिंग कर रहे थे लेकिन नहीं हो पा रहा था, तो इस मंथ में आप वो कर जाओगे। अब आपको ऐसा लगेगा कि नहीं मुझे अभी के अभी ये करना ही चाहिए और वो हो भी जाएगा आपका काम, ठीक है। ओके, और क्या है, पेज ऑफ कप्स। अगर आप किसी जॉब की ऑफ़र का इंतज़ार कर रहे हो, अगर आपने कहीं इंटरव्यू दिया है तो डेफिनेटली आपको कोई कॉल आ सकता है, जॉब के लिए कॉल आ सकता है। अगर रिश्तों में आप किसी से प्यार करते हो, उस इंसान के कॉल मैसेज का इंतज़ार अगर आप कर रहे हो तो या डेफिनेटली आपको ये कॉल मैसेज रिसीव होगा। तो कोई गुड न्यूज़ ऐसे मिल सकती है आपको कि जो इंसान आपसे बात नहीं कर रहा था वो बात करना शुरू कर देगा। जैसे कि आपके झगड़े हुए हैं किसी के साथ, ठीक है, चूज़ योर बैटल्स ऑलरेडी यहाँ पर आए हैं। किसी के साथ अगर ऑलरेडी आपके मनमुटाव चल रहे हैं तो वो इंसान एक मीठी बात लेकर, एक मुस्कान के साथ आपकी ज़िंदगी में वापस आ सकता है, उसका कॉल मैसेज आपको रिसीव हो सकता है, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि आप ज़्यादातर ऑनलाइन टाइम स्पेंड कर सकते हो, ठीक है, तो इससे भी आपको ज़रा कंट्रोल करना है। और क्या है, राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी यहाँ पर। वाह, बहुत ही ब्यूटीफुल गाइस, बहुत खूबसूरत गिफ्ट मिलने वाला है आपके माता पिता की तरफ से, पार्टनर की तरफ से, फ्रेंड्स की तरफ से, किसी की भी तरफ से। या तो आपका बर्थडे हो सकता है इस महीने में, या तो दिवाली का कोई गिफ्ट आपको मिल सकता है। गिफ्ट की जो भी आप चाहते हो वो आपको गिफ्ट मिलेगा। इस सब पेंटाकल्स के अंदर ये भी बता रहे कि अगर फाइनेंस के कोई प्रॉब्लम है तो वो भी सॉल्व होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अगर आप कई दिनों से कुछ करना चाहते हो फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए तो ये हो जाएगा, ठीक है। इस सब पेंटाकल्स कुछ अचानक धन प्राप्ति के योग भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं गाइस, ठीक है। और रुका हुआ धन, डेफिनेटली रुका हुआ धन आपका वापस मिलेगा। और आप, मुझे ऐसा लगता है कि आपको दान भी इस महीने करना चाहिए। जो आप कई दिनों से फाइनेंस के जो प्रॉब्लम थे आपके लाइफ में, वो इस महीने सब कुछ सॉल्व होने वाला है। Ace of pentacles, knight of pentacles और सिक्स ऑफ पेंटाकल्स, ये रुका हुआ धन आपका आपके पास वापस आने वाला है। और आपको थोड़ा दान करना चाहिए ज़रूरतमंद लोगों को, जितना आपसे बन सकता है बस उतना ही करना है। ज़रूरी नहीं कि आपको बहुत कुछ ज़्यादा करना है, नहीं, जितना आपसे बन सकता है उतना धन आपको दान करना है।
और जो आप दोगे वो सौ गुना होकर आपके पास वापस आएगा, ठीक है। ओके, राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। और क्या रहेगा इस महीने? वाओ, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड अचानक निकल कर आया है। मैंने बोला था पहले कि बहुत लोग ऐसे हैं जो अगर शादी करना चाहते हो तो या आपका ये सपना पूरा हो सकता है, आपके लिए रिश्ते आना स्टार्ट हो सकते हैं, आपकी किसी के साथ शादी फिक्स हो सकती है। तो nine of cups, sorry ten of cups की एनर्जी क्या बता रही कि wish फुलफिलमेंट, भौतिक चीज़ों का सुख हो, चाहे रिश्तों में जो तनाव थे वो ख़त्म होने वाले हैं, और हो सकता है कि आपके घर में जिस भी चीज़ की कमी है वो वो सब कुछ भर के निकलने वाला है। अगर रिश्तों में तनाव था तो वो मिटने वाले हैं। कोई भौतिक सुख अगर आपको चाहिए तो आप कुछ लेना चाहते हो अपने घर में, टीवी लेना चाहते हो, फ्रिज लेना चाहते हो, जो कुछ भी भौतिक सुख है वो आपकी सारी wish कंप्लीट होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रही है। और पहले ही मैंने बताया था कि अगर कोई चाहते हो कि आप बेबी के लिए अगर ट्राई कर रहे हो तो ये आपका सपना, ये आपकी wish कंप्लीट होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है बेबी के लिए, ठीक है। और टेन ऑफ कप्स के एनर्जी ज़्यादातर शादी का यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि शादी का ही कार्ड है ये, और शादी के लिए जो भी ट्राई कर रहे थे या आपकी शादी फिक्स हो जाएगी। राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। ये महीना आपके लिए बहुत खूबसूरत जाने वाला है गाइस, बहुत खुशियाँ रहेगी आपके घर में भी। कुछ तनाव रह सकते हैं लेकिन आप उनके ऊपर मात कर जाओगे क्योंकि आप उनके तरफ ध्यान नहीं देने वाले, आपको देना भी नहीं है, ठीक है। और फिर ओवरऑल ये जो मंथ है इसका एंड है, मतलब पंद्रह दिन के बाद ज़्यादातर आपके ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली है। पंद्रह तारीख के बाद ज़्यादा खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। शुरुआत में थोड़े तनाव रह सकते हैं, थोड़ी परेशानी रह सकती है। देखो वापस वही एनर्जी कि आप कोई न्यू बिगिनिंग करने वाले हो, कोई आपका सपना है जो आप करना चाहते हो और ये आप कर जाओगे। तो स्टार्टिंग में थोड़े मनमुटाव चल सकते हैं रिश्तों में, लेकिन हैप्पी एंडिंग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और द लवर्स, जिनको प्यार की आशा है, उम्मीद है कि आपके, आपसे कोई प्यार करे। अगर आप एक सिंगल पर्सन हो और आप, आप चाहते हो कि आपसे कोई प्यार करे तो या आपको इस मंथ या तो कोई प्रपोज कर सकता है या जिस इंसान को आप पसंद करते हैं वो आपकी ज़िंदगी में आ सकता है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है प्यार वालों के लिए कि जिनका भी प्यार अगर आपसे बिछड़ा है आपका प्यार तो वो प्यार वापस आएगा। अगर आप सिंगल हो तो आपके लाइफ में प्यार आएगा। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है द लवर्स। आप जो भी करना चाहते हो उसके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड यहाँ पर आए हैं गाइस। आपकी हिम्मत को बस आपको बढ़ाना है, हिम्मत नहीं हारनी है क्योंकि सब कुछ ब्यूटीफुल होने वाला है। एक न्यू बिगनिंग है यहाँ पर, बार बार यहाँ पर यही एनर्जी आ रही है कि न्यू बिगनिंग होने वाली है, वो चाहे रिश्तों में हो, चाहे करियर में हो, चाहे बिजनेस में हो, न्यू बिगनिंग यहाँ पर दिखाई दे रही है। इस दिवाली, देखो इस मंथ में ये दिवाली का जो वक्त है आपकी ज़िंदगी का सारा अंधेरा ख़त्म होने वाला है और आपकी ज़िंदगी रोशनी से भरने वाली है। आपके दुख की, आपकी चिंताओं की डेथ होने वाली है और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरने वाली है। डेथ का कार्ड बता रहा है कि एक न्यू बिगनिंग, और यहाँ पर ये जो टू ऑफ पेंटाकल्स के जो रिवर्स आई है, जो भी आपके फाइनेंशियल प्रॉब्लम है बस ये ख़त्म होने जा रहे हैं और रोशनी से आपकी ज़िंदगी भर जाएगी। उजाला ही उजाला आपकी ज़िंदगी में इस महीने होने वाला है और ऊपर से दिवाली है, बहुत ही खूबसूरत। लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारनी है। अगर शुरुआत के, जैसे मैंने बोला कि शुरुआत के दिन में थोड़ा आप अकेलापन आ सकता है, आपको सैडनेस आ सकता है, कुछ किसी के साथ मनमुटाव चल सकते हैं, नहीं, आपको हिम्मत बिल्कुल नहीं हारनी है, सब कुछ होने वाला है, ठीक है। तो स्ट्रेंथ आपको हारनी नहीं है। अब एंजल की तरफ से मैसेज देखते हैं। ओके, तो चूज़ अ न्यू डायरेक्शन। अगर आप कई दिनों से कुछ कोशिश कर रहे थे, ठीक है, तो इस महीने में आपको थोड़ा अलग तरीके से कोशिश करनी है, ठीक है। आप हार्ड वर्क अगर कर रहे थे तो थोड़ा स्मार्ट वर्क करने की आवश्यकता है, कुछ अलग कर जाने की आवश्यकता है आपको, ठीक है। Choose a new direction if you believe, सब कुछ आपको मिलेगा अगर आपका विश्वास होगा। नो नीड टू वरी, चिंता करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और कॉम्प्रोमाइज़, अगर रिश्तों में ये जो मनमुटाव चल रहा है, परेशानी चल रही है, तो थोड़ा सा अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हो तो ये रिश्ता बहुत खूबसूरत बनने वाला है। अगर आप किसी से प्यार करते हो, उस इंसान के लिए थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हो तो बहुत खूबसूरत रिश्ता बन सकता है। अगर आप शादीशुदा हो, घर में आपकी नहीं बनती है, अगर आप कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हो थोड़ी सी बातें, तो डेफिनेटली आपका रिश्ता बहुत खूबसूरत बन जाएगा। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अब देखते हैं पाइल नंबर टू। यहाँ पर है नंबर twenty seven, twenty seven number, उसका टोटल है नाइन नंबर। नाइन और ट्वेंटी सेवन नंबर आपके लिए कुछ लकी हो सकते हैं इस मंथ में, या आपका डेस्टिनी नंबर, आपका लाइफ पाथ नंबर हो सकता है। और ये जो सिर का कार्ड बता रहा है कि हो सकता है गाइस आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो हमेशा ही आपके ऊपर निगेटिव वाइब्स भेजते रहते हैं, निगेटिव एनर्जी सेंड करते रहते हैं आपकी तरफ। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो आपका अच्छा नहीं चाहते हैं, ठीक है। और ऐसी भी बात हो सकती है कि आप अपने आप को साबित करने के लिए इस महीने में किसी के अगेंस्ट जा सकते हो, ठीक है, खुद को साबित करने के लिए। और आपका जो रास्ता होगा सही होगा, लेकिन अपने आप को ही आपको साबित करने के लिए किसी के अगेंस्ट जाना पड़ सकता है। वो कोई भी बात हो सकती है, रिश्तों को लेकर हो सकती है, आपके जॉब को लेकर, करियर को लेकर हो सकता है, लेकिन आप अपने आप को साबित करने की कोशिश कर सकते हो और किसी के अगेंस्ट जाकर ये आपकी कोशिश रहेगी और आप उसमें पास भी हो जाओगे, ठीक है।
ओके, और मुझे एक बात यहाँ पर और दिखाई दे रही है कि आपको अगर अब तक अपने आप की अपने सेल्फ रिस्पेक्ट, मतलब आप भूल गए थे कि आपकी भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है। हर किसी के साथ ये बात रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी के खातिर आपने जैसे कि अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को ही खो दिया था। तो ये आपको नहीं करना है, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को आपको समझना पड़ेगा। आप बहुत कीमती हो, आप बहुत वैल्यूबल हो और किसी के सामने इस कदर नहीं झुकना है कि आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट ही आपकी खो जाए। तो ये बात आपको इस महीने में याद रखना है, ठीक है। ओके, अब देखते हैं november मंथ में क्या कुछ होगा और क्या कुछ आपको wish कौन से आपकी कंप्लीट होगी। जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, november मंथ उनके लिए कैसे रहेगा। सबसे पहला ही कार्ड, ओ माय गॉड, मैंने अभी क्या बोला था आपको कि two plus seven nine number, nine number कुछ लकी हो सकता है आपके लिए इस महीने में। और सबसे पहला कार्ड बहुत ज़्यादा मायने रखता है और नंबर नाइन सबसे पहले ही कार्ड में नंबर नाइन। और अब मैं क्या बोलूँ, कुछ बोलने के लिए रहा ही नहीं। ड्रीम्स कमिंग ट्रू, जो आपका सपना है वो इस महीने में पूरा होने जा रहा है। जो भी सपना आप कई दिनों से, कई महीनों से, कई साल से देख रहे हो, वो सपना आपका पूरा होने जा रहा है गाइस। ड्रीम्स कमिंग ट्रू बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है। पहले ही कार्ड ने आपके सारे सवालों के जवाब ही दे दिए, मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आपके जो भी सपने हैं वो इस महीने पूरे होने वाले हैं। हर किसी का सपना अलग हो सकता है, ठीक है। और क्या है, मुझे ऐसा लगता है, देखो मैंने जैसे कि पहले बोला कि जैसे कि आप किसी के खातिर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट तक आपने खो दी है, तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा चांसेस ऐसे लगते हैं कि किसी ने या तो आपका फाइनेंशियल लॉस कर दिया है या किसी ने आपका इमोशनल लॉस कर दिया है। बहुत ज़्यादा दुख से आप पिछले पंद्रह महीने, ठीक है, पिछले पंद्रह से सोलह महीने से आप बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन में मुझे दिखाई दे रहे हो, या आपकी हो सकती है कि साढ़े साती चल रही हो, इस साढ़े साती ने आपको हिला के रख दिया, ज़िंदगी जीना ही सिखा दिया है। तो मुझे लगता है कि आप पिछले पंद्रह या सोलह महीनों से बहुत ज़्यादा दर्द में, पेन में हो सकते हो। तो ये जो दर्द है, ये जो पेन है, आप इसमें से हील कर पाओगे, आप अपने आप को उसमें से निकाल पाओगे इस महीने में। यह बहुत खूबसूरत बात है कि जो भी दर्द था सीने में, अब आप उस दर्द से रिहा होने वाले हो, ठीक है। रिब्यूल्ड, आप अपने आप को पहले जैसा बनाने वाले हो, ठीक है। और क्या है, नंबर सोलह कुछ खास हो सकता है। देखो गाइस, आपको ट्रस्ट रखना होगा खुद के ऊपर कि आप जो भी करोगे वो सही होगा। और बहुत ऐसे लोग हैं कि यहाँ पर शून्य है, एक न्यू बिगिनिंग, किसी चीज़ की एक न्यू बिगिनिंग आपकी ज़िंदगी में होने वाली है। वो चाहे रिश्तों को लेकर हो सकती है, करियर को, जॉब को लेकर हो सकता है, लेकिन कुछ न्यू बिगिनिंग आपकी होने वाली है। और उसी चीज़ पर आपको विश्वास रखना है कि आप जो भी करोगे आप उसमें सक्सेसफुल होने वाले हो। ये विश्वास ही आपका काम करेगा।
अगर आप विश्वास नहीं रखोगे खुद के ऊपर तो फिर काम नहीं बनेगा, ठीक है। आपको किसी काम में थोड़ी रिस्क लग सकती है, लेकिन आप कर जाओगे, ठीक है। तो अपने आप के ऊपर आपको ट्रस्ट रखना है, ठीक है। इतने सारे नहीं चाहिए। यहाँ पर जो यहाँ पर है थर्ड आई चक्र, ये रिवर्स आया है। आपको इस महीने में अपना इंट्यूशन पावर बढ़ाने की आवश्यकता है, आपको मेडिटेशन करने की आवश्यकता है, ठीक है। अगर आपको सही डिसीजन लेने हैं तो आपको मेडिटेशन स्टार्ट करना पड़ेगा। नंबर सिक्स कुछ खास हो सकता है, नंबर सिक्स लकी हो सकता है इस महीने में। आप एक्शन ले पाओगे, आपके लाइफ में बहुत चेंजेस आने वाले हैं गाइस, और स्पेशली प्यार में अगर आप किसी से प्यार करते हो तो इस प्यार में बहुत बदलाव आने वाले हैं। अगर आपके पर्सन आपको छोड़कर चले गए हैं तो वो वापस आ सकते हैं। और मुझे तो ऐसा लगता है कि जो भी चीज़ आप करना चाहते थे, जैसे कि ड्रीम्स कमिंग ट्रू यहाँ पर आए हैं, तो उसमें अब ये मूवमेंट, ये चेंजेस अब आपको दिखने लगेंगे। आपको आपका सपना पूरा होते हुए दिखेगा। नंबर सेवन कुछ खास हो सकता है, ठीक है। जिस भी काम को आपको करना है उसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा आपको, और ये काम आपका बनता हुआ दिखाई दे रहा है। Number eight success and growth. अब और क्या बोले, ग्रोथ भी आएगी, सक्सेस भी आएगा, और किसी काम की अगर नई शुरुआत करना चाहते हो तो ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जो भी आप करना चाहते थे कई दिनों से, जो भी आपकी wish थी, ये आपकी wish कंप्लीट होने जा रही है। आपको सक्सेस एंड ग्रोथ मिलने वाला है। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है सक्सेस एंड ग्रोथ। लेकिन एट नंबर क्या बताता है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत किए कुछ भी नहीं होने वाला, ठीक है। और ये न्यू वाइटलिटी, कुछ नई शुरुआत, कुछ नई बिगनिंग। और ये जो ब्लैक एंड वाइट दुनिया, आपको ऐसा लगता था कि आपके सपने पूरे नहीं हो रहे हैं, आप जो चाहते हो आपको मिलता नहीं है, ये जो आपके ब्लैक एंड वाइट दुनिया है ये ख़त्म होकर एक न्यू सप्तरंगी दुनिया में आप जाने वाले हो, जहाँ पर सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ होगी, जहाँ पर आपके सारे सपने पूरे हुए होंगे और आप बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी में आ जाओगे, ठीक है। तो ये बात है। और क्या है, वाओ गाइस, पहला ही कार्ड कितना ब्यूटीफुल है। शादी के लिए प्रस्ताव आ सकता है। जो भी यहाँ पर शादी करना चाहते हैं लोग, उनके लिए गुड न्यूज़ है। शादी का प्रस्ताव आपके घर पर आ सकता है, कोई आपको रिश्ता लेकर आ सकता है, ठीक है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर अपने आप गिर कर आई है कि आपके लिए रिश्ते आ सकते हैं इस महीने, या हो सकता है कि आपकी शादी फिक्स हो जाए, एंगेजमेंट हो जाए, या जो इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है उसके साथ आपकी शादी हो जाए, ठीक है। कुछ तो ऐसा होने वाला है।
और page of cups Cancer Scorpio Pisces और यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स है, एरीज लियो सैजिटेरियस। तो शादी के लिए तो यस आया है। किसी का अगर सपना है कि इस महीने में शादी फिक्स हो जाए या रिश्ते आने शुरू हो जाए तो ये होने वाला है। दी वर्ल्ड अब और क्या बाकी रह गया है, ड्रीम्स कमिंग ट्रू और दी वर्ल्ड। दी वर्ल्ड मतलब wish फुलफिलमेंट और वहाँ पर भी ड्रीम्स कमिंग ट्रू। तो गाइस मुझे तो यहाँ पर ऐसे ही लोग दिखाई दे रहे कि जो कई दिनों से किस चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे थे, कोई wish थी आपकी जिसको आप पूरा करना चाह रहे थे और वो आपकी wish इस महीने में पूरी होने वाली है। किसी का फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है, किसी को दूसरी कंट्री में जाने का अगर किसी का सपना है, आप कहीं शिफ्ट होना चाहते हो, चेंजेस लेकर आना चाहते हो अपने लाइफ में, पॉजिटिव चेंजेस लेकर आना चाहते हो या कहीं शिफ्ट होना चाहते हो, नया घर खरीदना चाहते हो, पॉजिटिव चेंजेस और wish फुलफिलमेंट का कार्ड दी वर्ल्ड। कुछ लोग ऑनलाइन अगर काम करते तो आपको बहुत ग्रोथ मिल सकती है। कुछ लोग अगर कहीं शिफ्ट होना चाहते हो, अलग सिटी में जाना चाहते हो, अलग कंट्री में जाना चाहते हो, ये आपका सपना पूरा होने वाला है। मुझे ऐसा लगता है कि आप कहीं ट्रैवल भी कर सकते हो इस महीने और उस ट्रैवल की वजह से आपको बहुत कुछ खुशियाँ मिल सकती हैं, आपके फ़ायदे की बात हो सकती है। और दी वर्ल्ड मतलब wish फुलफिलमेंट, जो भी आपकी wish है वो पूरी होगी। मुझे ऐसा लगता है कि आप कुछ कट ऑफ कर सकते हो, कुछ सोशल मीडिया वगैरह अगर बहुत ज़्यादा एडिक्शन हो गया है आपको तो इस महीने में आप कुछ अलग रह सकते हो, कट ऑफ कर सकते हो उन चीज़ों को जिस चीज़ की वजह से आपको बहुत डिप्रेशन सा हुआ है, आपको बहुत तकलीफ़ हुई है। पिछली बातों को छोड़कर आप लाइफ में अब आगे बढ़ने जा रहे हो। पुरानी बातों को भूल भाल कर अब ज़िंदगी में आगे बढ़ोगे आप इस महीने। अगर आपके लाइफ में कोई ऐसा, आपके लाइफ का पार्ट कोई ऐसा रहा है कि जिसमें बहुत दुख ही दुख भरा था, बहुत तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा था आपको, आपका ब्रेकअप हो सकता है या कोई ट्रेजेडी हुई थी, कुछ तो हुआ था आपके लाइफ में ऐसा जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा तनाव में जी रहे थे, बहुत तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा था आपको पास्ट में, तो अब आप इसमें से फ्री हो जाओगे। ये पुरानी बातें आप छोड़कर आगे बढ़ने वाले हो। और मुझे तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे कि जो भी, जिस भी चीज़ में आप बहुत ज़्यादा समय ख़राब कर रहे थे और वो चीज़ कोई किसी काम की नहीं थी आपकी, ऐसे चीज़ों से अब आप निकल जाओगे, ठीक है। अगर कोई ऐसे लोग अगर आपकी ज़िंदगी में हैं जो आपको, वो किसी काम के नहीं, सिर्फ आपको तकलीफ़ देने के लिए आपके लाइफ में अगर आए तो ऐसे लोगों से आप आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। किसी के साथ अगर आपका कार्मिक रिलेशन है, बहुत तकलीफ़ों से आपको गुजरना पड़ा है, उस इंसान की वजह से आपको बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा है, अगर ऐसा कोई इंसान है तो आप उस इंसान से छुटकारा पा सकते हो। आप हमेशा के लिए ये सारी पिछली बातें, पुरानी जिन भी बातों से आपको तकलीफ़ होती है, दर्द होता है, डिप्रेशन होता है, ऐसी बातों से आप निकल जाओगे। ये बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है, बहुत ज़्यादा। ये दुख अब आप पीछे छोड़ दोगे और खुशियाँ ही खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आएगी। खुद को हील कर पाओगे आप उस दर्द से, उस, उस जो कुछ भी आपके प्रॉब्लम थे, ठीक है।
किसी का अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो ये सॉल्व होने वाला है। लक्ष्मी की प्राप्ति इस महीने में आपको होने वाली है। अचानक धन प्राप्ति हो सकती है, कोई प्रॉपर्टी मिल सकती है, ठीक है। अगर आपके घर वालों ने आपके नाम पर कोई प्रॉपर्टी रखी है, या हो सकता है अचानक आपको पता चले कि आपकी प्रॉपर्टी बहुत सारी है लेकिन आपको तो पता ही नहीं, अचानक ऐसा कुछ अचानक आपको मिलेगा जिसके बाद आप हक्का बक्का रह सकते हो, ठीक है, कि अरे मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे दादाजी ने, पिताजी ने ये भी सब कुछ खरीद लिया है, ऐसा कुछ। या अगर आपके परिवार में कोई झगड़े वगैरह चल रहे थे तो ये सॉल्व होने वाले हैं, आप प्यार से रहने लगोगे। और एक बात हो सकती है, अगर कोई बिजनेस आप स्टार्ट करना चाहते हो तो ये भी हो सकता है, इस महीने में आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। शादी करना चाहते हो तो या शादी भी हो सकती है। कोई बेबी के लिए ट्राई कर रहा हो तो यह भी आपका सपना पूरा हो सकता है, इस महीने में आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है। टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी बता ही रही है कि बहुत ज़्यादा मनी फाइनेंस के बारे में हो सकता है, आपको फाइनेंशियल ग्रोथ इस महीने में आएगी। ज़्यादातर एनर्जी मुझे यहाँ पर यही है कि फाइनेंशियल ग्रोथ आपको मिलने वाली है, ठीक है। कुछ भौतिक चीज़ें अगर आप चाहते हो, आपके घर में अगर आपको कुछ खरीदना है तो वो भी आप खरीद सकते हो। ज्वेलरी खरीद सकते हो, घर में जो भौतिक चीज़ें हैं उनको खरीद सकते हो। दिवाली का समय है, ठीक है। और जजमेंट, किसी चीज़ को लेकर आपको बहुत बड़ा या तो आप खुद डिसीजन ले सकते हो या आपको किसी की तरफ से डिसीजन मिल सकता है और आपको ऐसा फील होगा कि भगवान ने आपके साथ न्याय कर दिया है। आपको ऐसा फील होगा कि जस्टिस हो गया है आपके साथ। आपको बहुत दुख से गुजरना पड़ा है, बहुत तकलीफ़ों का सामना आपने अपनी ज़िंदगी में किया है, लेकिन फाइनली आपके साथ जस्टिस हुआ है। ये एनर्जी में आप आने वाले हो। और जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आप बहुत ही अच्छी तरह से आपका काम कर रहे हो और इस महीने भी आपकी पढ़ाई बहुत ही खूबसूरत, जो कुछ भी आप अचीव करना चाहते हो अपनी लाइफ में पढ़ाई के ज़रिए, अगर आपका कोई काम है जिसमें पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है, किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो या आप ये कर पाओगे। कोई एग्ज़ाम अगर आप दे रहे हो तो उसमें आप सक्सेसफुल बन सकते हो। और ज़्यादातर मुझे फाइनेंशियल सक्सेस यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भी देखो क्वीन ऑफ पेंटाकल्स है। ऐसे लोग जो आपकी कदर नहीं कर रहे थे वो लोग आपकी कदर करना शुरू कर देंगे। ऐसे लोग जो आपको अपने आप से नीचे देख रहे थे, अब वो इंसान आपको अपने ऊपर देख पाएगा। मतलब उसको ऐसा फील होगा कि आप में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, अब तो हर तरह से ग्रोथ आई है आपके लाइफ में, फाइनेंशियली हो या आप ब्यूटी की तरफ भी बहुत ज़्यादा ध्यान दे सकते हो, आप अपने चेहरे को निखार सकते हो। आप ब्यूटीफुल हो, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन और आप अपनी ब्यूटी को निखार सकते हो इस महीने में। ये कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है। दूसरों की तरफ से अटेंशन मिल सकता है इस महीने में आपको।
तो ये कुछ गुड न्यूज़ है जो आपको मिलने वाली है within the next few months. आने वाले कुछ महीनों के अंदर आपके लाइफ में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आएंगे और उसकी शुरुआत november से शुरू होने वाली है इन द नियर फ्यूचर। मैंने देखा, बोला क्या अभी कि उसकी शुरुआत इस november में शुरू होगी। आपके लाइफ में बहुत सारे पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन आप गुजरने वाले हो उसमें से, और ये इन द नियर फ्यूचर बहुत जल्द। ओके, आस्क योर एंजल्स। अगर कोई सवाल है आपके मन में तो आपको क्या करना है, मेडिटेशन करना है और अपने एंजल से पूछना है। आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे, अपने अंदर ही मिलेंगे, बाहर नहीं है उन सवालों के जवाब, आपके अंदर है। लिसन, वापस वही, लिसन टू योर इंट्यूशन। आपको अपने ही इंट्यूशन पावर का इस्तेमाल करके सही डिसीजन लेना है और लाइफ में आगे बढ़ना है। और बॉटम में देखो कितना ब्यूटीफुल कार्ड है, सक्सेस। यही तो, यही तो आपकी wish पूरी होने वाली है कि आपको सक्सेस मिलने वाला है, आपके सपने पूरे होने जा रहे हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है सक्सेस, ठीक है। तो फाइनेंस में सक्सेस चाहते हो, करियर में सक्सेस चाहते हो, पढ़ाई में सक्सेस चाहते हो, रिश्तों में सक्सेस चाहते हो, या डेफिनेटली सक्सेस आपको इस महीने में मिलने वाला है। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है गाइस, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।